Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आयुष के ऑल इंडिया सेकंड राउंड का रिजल्ट डबल ए ट्रिपल सी ने जारी कर दिया है। सेकंड राउंड की cutoff फर्स्ट राउंड से हाई रही है। ये पहली बार ऐसा हुआ है कि ऑल इंडिया 15 परसेंट और सेंट्रल यूनिवर्सिटी की cutoff फर्स्ट राउंड से सेकंड राउंड में ज़्यादा रही है। इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि सेकंड राउंड की course wise, category wise, institute wise cut off क्या रही है, इससे ज़्यादा रहने के कौन कौन से कारण हैं और Mop अप राउंड यानी थर्ड राउंड में क्या cutoff रह सकती है। तो आइए सबसे पहले हम देखते हैं इसके सेकंड राउंड की cutoff. तो जब सेकंड राउंड के cutoff की बात करें तो सबसे पहले हम बीएमएस की ऑल इंडिया कोटा के cutoff देखते हैं। तो इसमें जनरल कैटेगरी की 542 cutoff रही है, तो फर्स्ट राउंड में 541 cutoff रही थी। जनरल पीएच की 145 cutoff रही है, जो 142 रही थी फर्स्ट राउंड में। इसके बाद में हम बात करते हैं एससी कैटेगरी की, तो 425 रही है, ये फर्स्ट राउंड में 423 cutoff रही थी। एसटी कैटेगरी की 412 cutoff रही है, जो फर्स्ट राउंड में 415 cutoff रही थी। कहने का मतलब यह है कि बीएमएस कोर्स के लिए ऑल इंडिया जो गवर्नमेंट कोटा है उसकी cutoff फर्स्ट राउंड से सेकंड राउंड में ज़्यादा रही है। अब हम बीएमएस कोर्स की ही बात करते हैं, जो एडेड कोटा है, all India government aided quota है, उसकी बात करें तो जनरल कैटेगरी की 538 cutoff रही है और 538 cutoff ही ये फर्स्ट राउंड में रही थी। अब बात करें एससी कैटेगरी की तो 423 cutoff रही है, ये फर्स्ट राउंड में 419 cutoff रही थी। इसके बाद एसटी कैटेगरी की 398 cutoff रही है, फर्स्ट राउंड में 404 cutoff रही थी। इसके बाद में हम बात करते हैं सेंट्रल यूनिवर्सिटी की बीएमएस कोर्स के लिए। तो बीएमएस कोर्स के लिए चार सेंट्रल यूनिवर्सिटी हैं। सबसे पहले हम बीएचयू की बात करें तो बीएचयू की 602 जनरल कैटेगरी की cutoff रही है, ये 598 cutoff रही थी फर्स्ट राउंड में। इसके बाद में हम बात करें जनरल पीएच की तो 144 cutoff रही है। इसके बाद में ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए 601 बीएचयू में cutoff रही है, ये फर्स्ट राउंड में 593 रही थी। ओबीसी की बात करें हम बीएचयू की तो 600 cutoff रही है, ये 589 फर्स्ट राउंड में रही थी। एससी कैटेगरी की 470 cutoff रही है, 478 फर्स्ट राउंड में cutoff रही थी। इसके बाद में हम बात करें एसटी कैटेगरी की तो 456 cutoff रही है इसकी।
इसके बाद में सेंट्रल यूनिवर्सिटी जामनगर की बात करें तो बीएमएस कोर्स के लिए जनरल कैटेगरी की 602 कट ऑफ रही है, जो फर्स्ट राउंड में 591 कट ऑफ रही थी। इसके बाद में हम बात करते हैं ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की, तो 592 कट ऑफ रही है, जो फर्स्ट राउंड में 587 कट ऑफ रही थी। इसके बाद में ओबीसी कैटेगरी की 598 कट ऑफ रही है, 585 फर्स्ट राउंड में रही थी। एससी कैटेगरी की 504 कट ऑफ रही है, जो 473 फर्स्ट राउंड में रही थी। इसके बाद में बात करते हैं हम जामनगर की एसटी कैटेगरी की बीएमएस कोर्स के लिए, तो ये ट्रिपल फोर कट ऑफ रही है इसमें। अब एनआईए जयपुर की बात करें तो एनआईए जयपुर की कट ऑफ सेकंड राउंड में बीएचयू से भी ज़्यादा रही है। जनरल कैटेगरी की बात करें तो 603 कट ऑफ रही है, तो फर्स्ट राउंड में 595 कट ऑफ रही थी। इसके बाद ईडब्ल्यूएस की 603 कट ऑफ रही है, जो फर्स्ट राउंड में 588 रही थी। ओबीसी कैटेगरी की 598 रही है, जो फर्स्ट राउंड में 587 रही थी। एससी कैटेगरी की 498 कट ऑफ रही है, जो फर्स्ट राउंड में 486 रही थी। इसके बाद में 476 एसटी कैटेगरी की कट ऑफ रही है एनआईए जयपुर की। अब बात करें हम सेंट्रल यूनिवर्सिटी शिलोंग की, तो जनरल कैटेगरी में 572 कट ऑफ रही है, जो फर्स्ट राउंड में 567 कट ऑफ थी। इसके बाद ईडब्ल्यूएस में 557 कट ऑफ रही है, फर्स्ट राउंड में इसकी कट ऑफ 553 थी। ओबीसी की बात करें हम तो इसकी ट्रिपल फाइव कट ऑफ रही है, फर्स्ट राउंड में इसकी 552 थी। 424 एससी कैटेगरी की रही है, फर्स्ट राउंड में फाइव सॉरी 428 थी और एसटी कैटेगरी की 412 कट ऑफ रही है सेंट्रल यूनिवर्सिटी की बीएमएस कोर्स के लिए। इसके बाद में हम बात करते हैं बीएचएमएस के लिए। ये जो मैंने पहले कट ऑफ बताई ये सारी बीएमएस के लिए थी। अब बात करेंगे हम बीएचएमएस यानी होम्योपैथिक की। तो होम्योपैथिक के लिए ऑल इंडिया जो गवर्नमेंट कोटा है उसमें 492 कट ऑफ रही है। इसके बाद में हम बात करते हैं एससी कैटेगरी की, तो 393 रही है इसमें और 354 एसटी कैटेगरी में बीएचएमएस के लिए ऑल इंडिया कोटा में रही है ये। इसके बाद में बीएचएमएस से all India government aided quota की बात करें तो 497 कट ऑफ रही है, 390 एससी कैटेगरी और 357 एसटी कैटेगरी की कट ऑफ रही है।
इसके बाद में हम बात करते हैं इसमें सेंट्रल यूनिवर्सिटी कोलकाता की। तो सेंट्रल यूनिवर्सिटी कोलकाता में 528 कट ऑफ रही है, फर्स्ट राउंड में 526 रही थी जनरल कैटेगरी की। ईडब्ल्यूएस की 502 रही है, जबकि 511 रही थी फर्स्ट राउंड में। इसके बाद ओबीसी की 502 रही है, फर्स्ट राउंड में 503 रही थी। एससी में 386 रही है, 394 फर्स्ट राउंड में रही थी। एसटी कैटेगरी की three nine three fifty three रही है, फर्स्ट राउंड में ये 387 रही थी। तो ये शिलोंग की कट ऑफ है। इसके बाद में कोलकाता की कट ऑफ मैंने आपको बता दी है, 533 फर्स्ट राउंड में रही थी। इसके बाद सेकंड राउंड में 525 रही है। इसके बाद थर्ड राउंड में सॉरी ओबीसी कैटेगरी में 520, एससी में 401 और एसटी में 345 कट ऑफ रही है। तो इस प्रकार से ये B H B H M S की कट ऑफ है। इसके बाद में हम बात करें बी एस एम एस की, तो बी एस एम एस में जनरल कैटेगरी की 502, एससी की 411 और एसटी की 353 कट ऑफ रही है। इसमें B U M S general category की 491, S C 386, S T 356 रही है। B U M S all India aided quota में 534 जनरल, एस टी की 397 कट ऑफ रही है। तो इसमें अगर मेरे को थोड़ा सा B H S B H M S में आ, बोलने में थोड़ा सा इधर उधर हो गया तो ये कट ऑफ लिखी हुई है, यहाँ आप देख लें सेकंड राउंड की। फर्स्ट राउंड की कट ऑफ अगर आपने देखनी है तो आप ये पहले का वीडियो देख सकते हैं, मैंने चैनल पर वीडियो डाल रखा है। अब हम इसमें बात करते हैं कि सेकंड राउंड में इतनी ज़्यादा कट ऑफ रहने का क्या कारण क्या रहा है। दोस्तों बिहार, राजस्थान, यूपी, हरियाणा इन सब की सेकंड और मॉपअप राउंड की कट ऑफ 600 से ऊपर रहने के कारण इन स्टूडेंट जिन स्टूडेंट को इन स्टेट्स में सीट नहीं मिल पाई थी उन स्टूडेंट ने बीएमएस का ऑप्शन लिया है। दूसरा सबसे बड़ा रीज़न ये है कि अभी आ, कुछ स्टेट के आयुष की काउंसलिंग हुई नहीं है, जैसे राजस्थान हो गया, उत्तर उत्तर प्रदेश हो गया, उत्तराखंड हो गया, तो इससे भी काफ़ी फ़र्क पड़ा है। ये स्टूडेंट ने ऑल इंडिया में सीट ले ली है। तीसरा कारण ये है कि अभी 15 परसेंट वेटनरी की काउंसलिंग स्टार्ट होनी है। अगर ये पहले स्टार्ट हो जाती तो काफ़ी स्टूडेंट वीएस में एडमिशन ले रहे थे, जिससे आयुष की कट ऑफ पर इफेक्ट पड़ना था। अब हम बात करें मॉपअप या फिर थर्ड राउंड में इसकी कट ऑफ क्या रह सकती है, तो दोस्तों हम जनरल ईडब्ल्यूएस ओबीसी कैटेगरी की ऑल इंडिया कोटा 15 परसेंट की बात करें तो ये 535 तक रह सकती है और हर एक कैटेगरी में 5 से 7 मार्क्स तक डाउन रहने की संभावना है। इस बार जो स्टेट की काउंसलिंग है जैसे यूपी, राजस्थान, उत्तराखंड, इनकी कट ऑफ में गिरावट देखने को मिलेगी।
तो ये जानकारी थी आयुष की काउंसलिंग कट ऑफ के बारे में। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलेंगे नई अपडेट नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।